एपिसोड 5 की स्टार्टिंग में हमें विक्रांत को दिखाया जाता है, जो कि शिखा को जिंदा देख करके उस दिन हुए घटने के बारे में पूछता है कि तभी वहां धर्मेश अपने आदमियों के साथ आ जाता है। धर्मेश को वहां देख करके विक्रांत गोल्डन से शिखा को देखने को बोलता है और जब वह नीचे पहुंचता है तो धर्मेश उससे यह कहता है कि उधर मेरी बहन आपकी राह देख रही है और आप इधर हैं, आखिर ऐसा क्या काम आ गया आपको? कि तभी वहां गोल्डन आ जाता है। गोल्डन को देख करके धर्मेश को यह लगने लगता है कि कहीं विक्रांत और गोल्डन एक साथ तो नहीं लगे पड़े थे, इसलिए वो अपने आदमियों से गोल्डन को मारने को बोलता है कि तभी विक्रांत उनकी पिस्टल छीन करके धर्मेश के एकदम पास से गोली चला देता है। गोली की आवाज सुन करके शिखा कमरे से बाहर आ जाती है कि तभी वहां मौजूद एक आदमी उसे देख लेता है और उसके पीछे भागना स्टार्ट कर देता है। और इधर विक्रांत और गोल्डन को पकड़ करके अखिराज के पास लाया जाता है, जहां गोल्डन उन्हें यह बताता है कि वो आज विक्रांत की फर्स्ट नाइट है, इसलिए वो मेरे पास मैंगो फ्लेवर लेने आया था। ये सुन करके अखिराज धर्मेश और विक्रांत को एक दूसरे को मिठाई खिलाने को बोलता है ताकि वो अपनी आपसी दुश्मनी को भुला सके। जिसके बाद विक्रांत गोल्डन को छोड़ने उसके घर जाता है कि तभी वह यह देखता है कि अखिराज का एक आदमी शिखा को मारने जा रहा होता है और ये वही होता है जो कि शिखा को देख करके उसके पीछे भागा था। ये देख करके विक्रांत अपनी गाड़ी उसके ऊपर चढ़ा देता है, बट जो कि विक्रांत के अंदर थोड़ी इंसानियत बची होती है, इस वजह से वह उसे उठा करके हॉस्पिटल के गेट पे छोड़ देता है। और इधर पूर्वा अभी तक विक्रांत का राह देख रही होती है और राह देखते देखते सुबह हो जाती है, पर विक्रांत अब तक घर नहीं लौटा होता है। और इधर विक्रांत शिखा को बस स्टेशन छोड़ने आया होता है कि तभी वहां पुलिस वाले आ जाते हैं, जो कि विक्रांत से यह बोलते हैं कि उन्हें ऑर्डर मिला है कि आपको अखिराज के घर तक छोड़ने का, जिस पर विक्रांत शिखा को डिक्की में छुप जाने को बोलता है। वहां पहुंच करके विक्रांत को यह पता लगता है कि उन्हें मुंह दिखाई का रस्म करना है और जब वह इस रस्म को करने के लिए निकल रहे होते हैं कि तभी वहां एम्बुलेंस आ जाती है, जो कि उसी आदमी की डेड बॉडी लेकर आई होती है जिसको पिछले रात विक्रांत ने अपनी गाड़ी से उड़ाया होता है। ये देख करके अखिराज के आदमी आग बबूला हो जाते हैं, क्योंकि उन्हें यह लगता है कि ये काम अपोजिशन वालों का है, इसलिए वो ये खेल हमेशा हमेशा के लिए खत्म करने का प्लान बनाते हैं। प्लान बनाते ही सारे आदमी गाड़ी में बैठकर जाना स्टार्ट कर देते हैं, जिनमें से एक गाड़ी वो भी होती है जिसमें शिखा होती है। ये देख करके विक्रांत दूसरी गाड़ी में बैठ करके उस गाड़ी के पीछे पीछे चलना स्टार्ट कर देता है और जैसे ही वो वहां पहुंचते हैं उधर से अंधाधुंध फायरिंग स्टार्ट हो जाती है, जिस पर इधर से भी अखिराज के आदमी जवाबी कार्रवाई करना स्टार्ट कर देते हैं। और इन्हीं सब के बीच सही मौका देख करके विक्रांत शिखा को लेकर के बस स्टेशन के लिए निकल जाता है। शिखा को बस में बिठा करके जब विक्रांत घर आता है तो पूर्वा उसे यह पूछती है कि क्या वो उसे सच में प्यार करता है या नहीं, जिस पर विक्रांत हाँ बोलता है कि इतने पे ही पूर्वा उसे उसकी और शिखा की बस स्टॉप की फोटो दिखाती है और ये एपिसोड यहीं पे खत्म हो जाती है। तो बस आज की इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको ये स्टोरी एक्सप्लेनेशन अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं आपसे एक और नई धमाकेदार वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।